नमस्ते, मैं हूं acharya pratishtha. आत्मविश्वास की कमी मनुष्य को किसी काम का नहीं छोड़ती है। अगर आपके भीतर अथाह टैलेंट है पर आत्मविश्वास नहीं है, सेल्फ confidence नहीं है, तो टैलेंट भी किसी काम का नहीं रहता। एंड ऑन द कॉन्ट्ररी, आपके पास टैलेंट नहीं है लेकिन सेल्फ confidence इतना है तो आप जीवन में फिर भी कुछ कर सकते हैं। यानी आत्मविश्वास, आत्म पर विश्वास, स्वयं पर विश्वास जीवन में सफलता की कुंजी है। पर यह आत्मविश्वास कैसे आए? जब हम योग की बात करते हैं तो योग में कुछ ऐसे भी अभ्यास हैं जिनका अभ्यास करने से, जिनकी प्रैक्टिस करने से आप अपने सेल्फ confidence को रेज कर सकते हैं, अपने आत्मविश्वास को बढ़ा सकते हैं। और ऐसा ही एक आसन हम आज सीखेंगे जिसका नाम है सिंह आसन। सिंहासन। सिंह जहाँ बैठ जाता है, अगर वो चट्टान पे भी बैठ जाता है तो वो भी सिंहासन हो जाता है, इतना आत्मविश्वास, क्योंकि वो राजा है, वो किंग है। सिंहासन का नियमित अभ्यास हमारे आत्मविश्वास को तो बढ़ाता ही बढ़ाता है, हमारे थायराइड की समस्या में रामबाण का कार्य करता है। जो लोग वाणी का कार्य करते हैं, यानी जिन जिन्हें बोलने का काम है, पब्लिक स्पीकर्स हैं या वोकलिस्ट हैं, गायन का काम करते हैं, उनकी वाणी को मधुर करता है सिंहासन। और विशेष रूप से इस क्रूशियल टाइम ऑफ पैंडेमिक में सिंहासन का महत्व और भी बढ़ जाता है, क्योंकि जो भी हमारा जमा म्यूकस है, जमा बलगम है शरीर के भीतर, उसको भी बाहर निकाल करके विरेचन की प्रक्रिया करता है, शुद्धि की प्रक्रिया करता है सिंहासन। कैसे करते हैं सिंहासन? सिंहासन के लिए सबसे पहले हम इस प्रकार से वज्रासन में बैठ जाते हैं। वज्रासन तो अब आप सब अच्छे से जानते हैं, इतने समय से आप इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, कार्यक्रम के माध्यम से सीख रहे हैं, तो वज्रासन में बैठेंगे। वज्रासन में बैठने के बाद पैरों की स्थिति तो वैसी ही रहेगी, लेकिन दोनों घुटनों के बीच में गैप दे देंगे, यानी इस स्थिति में आ जाना। ठीक, पंजे मिले हुए हैं, एड़ी खुली हुई है, खुली हुई एड़ी पर आपने अपने हिप्स को टिकाया हुआ है, बस दोनों घुटनों में गैप दे दिया। हथेलियों को ऐसे रखना कि fingers pointing towards yourself, यानी इस स्थिति में आ जाए, और सीना ऊंचा, चेहरा ऊंचा। देखिए, बिल्कुल सिंह जब अपने आसन पर बैठता है, यानी अपनी चट्टान पर बैठता है, तो इस ही प्रकार से बैठता है। वही आकृति हमने ले ली। यही योग है कि यथा नाम तथा गुणा, जैसा नाम वैसा गुण। तो इस तरह से बैठ गए। अब हम अपनी जीभ को बाहर निकाल देते हैं और आंखों को शांभवी मुद्रा में ले जाते हैं, और फिर हम सिंह गर्जना करते हैं। इस स्थिति में बैठना।
गर्जना करने के बाद जीभ को अंदर कर लेंगे, आंखों को बंद कर लेंगे, पैरों को भी वापस ले आएंगे और दोनों हाथों से अपने गले पर हल्का हल्का मसाज देना, ये बहुत बहुत आवश्यक है। ढीला छोड़ दें शरीर को। एक राउंड और इसका हम करते हैं। पैरों को खोलना, हथेलियां शरीर की तरफ, सीना ऊंचा, चेहरा ऊंचा, गर्दन बिल्कुल सीधी और आंखें शांभवी मुद्रा में, जीभ बाहर। पैरों को वापस ले आएंगे, गले की मसाज करना और फिर पूरे शरीर को ढीला छोड़ देना। इसका अभ्यास हम चार से पाँच बार तक कर सकते हैं, चार से पाँच रिपीटिशंस इसके कर सकते हैं। सिंहासन का नियमित अभ्यास करें, सभी के लिए लाभकारी है, पर गलत अभ्यास नहीं करेंगे, जैसा सिखाया गया वैसे ही अच्छे से समझ करके करेंगे। और आत्मविश्वास को बढ़ाने के लिए ये बहुत आवश्यक है कि आप सेल्फ talk करें, अपने आप से बात करें, सेल्फ talk थेरेपी का अभ्यास करें। आप स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें और हमारा कार्यक्रम देखते रहें।